Hi everyone, welcome back to my cooking channel. तो आज मैं बना रही हूँ छोले भटूरे। जो छोले होंगे एकदम अमृतसरी स्टाइल में बनेंगे और जो भटूरे हैं एकदम फूले फूले अंदर से एकदम जालीदार सॉफ्ट ब्रेड के जैसी हल्की बनकर तैयार होगी। कुछ कुछ छोटी छोटी टिप्स एंड ट्रिक बताऊंगी जिससे कि भटूरे जो है ना एकदम अच्छे बनेंगे और नो फेल वाली रेसिपी है। तो यदि आज की ये रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए झट से मैं इसे बनाना स्टार्ट करती हूँ। तो यहाँ पे मैंने छोले को आठ से दस घंटे तक भिगो दिया था। अब मैं बना रही हूँ यहाँ पर एक पोटली जिसे मैं छोले के साथ ही डालूँगी। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ तीन हरी इलायची, तीन लौंग, एक चक्र फूल और वन टीस्पून मैंने यहाँ पे चाय की पत्ती ली है और वन टीस्पून मैं यहाँ पे ले रही हूँ अजवाइन। अब इन सभी को मैं अच्छे से बांध कर एक पोटली तैयार कर ले रही हूँ। इस पोटली की वजह से हमारे जो छोले हैं ना बहुत ही अच्छे बनकर तैयार होंगे। अब मैं यहाँ पे एक प्रेशर कुकर में अपने भीगे हुए छोले को ऐड कर रही हूँ। साथ ही मैं यहाँ पे जो मैंने पोटली तैयार की थी इसे भी मैं डाल रही हूँ और दो ग्लास के लगभग मैं यहाँ पे पानी ऐड कर रही हूँ। साथ ही में मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक चम्मच नमक और एक पिंच मैं यहाँ पे मीठा सोडा ऐड कर रही हूँ और ढक्कन बंद करके इसे एक विसल हाई फ्लेम पे, तीन से चार विसल मीडियम फ्लेम पे आने देते हैं। अब यहाँ पे मैं लगा रही हूँ भटूरे के लिए आटा, जो कि सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है। तो मैं यहाँ पे दो कप मैदा ले रही हूँ, जिसे अच्छे से मैं छान ले रही हूँ। मैदे को अक्सर यूज़ करने से पहले मैं अच्छे से छान कर ही यूज़ करती हूँ। तो मैदे हमारे छन चुके हैं। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ आधा कप सूजी। तो दो कप मैंने मैदा लिया था और आधा कप मैं यहाँ पे सूजी ले रही हूँ। तो सूजी आपके पास मोटी बारीक जो भी हो आप यहाँ पे ले सकते हैं। तो इसे मैं जा डाल रही हूँ ग्राइंडिंग जार में। साथ ही में मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक टेबल स्पून चीनी। तो चीनी और सूजी को अच्छे से पीस लेंगे। तो ये देखिए ये भी अच्छे से बारीक हो चुकी है। यदि आपके पास बारीक वाली सूजी है और शुगर पाउडर है तो आप उसे ऐसे ही यूज़ कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ वन टीस्पून नमक और वन टीस्पून मैं यहाँ पे डाल रही हूँ बेकिंग पाउडर। इससे जो हमारे भटूरे हैं ना एकदम गुब्बारे के जैसे फूले फूले और एकदम ब्रेड के जैसी हल्की बनकर तैयार होगी। साथ ही में मैं यहाँ पे डाल रही हूँ दो पिंच मीठा सोडा और थ्री बाई फोर्थ कप मैं यहाँ पे डाल रही हूँ दही। तो कोशिश कीजिएगा भटूरे में दही जो आपकी है ना खट्टी होनी चाहिए। तो ये हमारी दो से तीन दिनों की बची हुई दही थी जो कि खट्टी हो चुकी थी। तो यहाँ पे मैं खट्टी दही का यूज़ कर रही हूँ। इससे जब आप भटूरे बनाएंगे ना तो बहुत ही बढ़िया टेक्सचर भटूरे में आएगी। तो इस तरीके से आप भटूरे बनाने के लिए ना खट्टी दही का यूज़ कीजिएगा तो बहुत बेहतर रिजल्ट होता है। अब यहाँ पे क्या करेंगे ना कि सारी चीज़ों को एकदम हल्के हाथों से मिक्स करेंगे। बहुत ज़्यादा एकदम गेहूं के आटे जैसा हमें गूँथना इसे नहीं है, बस हल्के हल्के हाथों से इसे मिक्स करेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर यहाँ पे सारी चीज़ों को मतलब इसे गूँथना नहीं है, बस एकदम से इकट्ठा करना है। जैसे रोटी चपाती के लिए जो हम लोग आटा लगाते हैं ना उस तरीके से हमें इसे गूँथना नहीं है, बस हल्के हाथों से ना बस सारी चीज़ों को सिर्फ मिक्स करना है। जैसे मैं यहाँ पे कर रही हूँ, दबाव बिल्कुल भी नहीं डालना है, यानी कि प्रेस बिल्कुल भी नहीं करना है, बस हल्के हाथों से मैं यहाँ पे सारी चीज़ों को इकट्ठा कर ले रही हूँ।
तो बस इसी तरीके से आपको यहाँ पे भटूरे के लिए आटा लगा लेना है। अब यहाँ पे क्या करेंगे ना कि इसे हम थोड़ा सा इस तरीके से पटक पटक करके इसे गूँथेंगे। इससे क्या होगी कि जो हमारे मैदे हैं इसमें अच्छे से लचक आ जाएगी और इसे जो भटूरे बनेंगे ना बहुत ही बढ़िया बन करके तैयार होंगे। यहाँ पे देखिए सारी चीज़ें एकदम अच्छे से इकट्ठी हो गई है, बट ये भी थोड़ी सी गीली है और बर्तन में चिपक रही है। तो मैं यहाँ पे डाल रही हूँ दो टेबल स्पून यहाँ पे मैं रिफाइंड ऑयल का यूज़ कर रही हूँ और इस तरीके से इसे ऑयल के साथ अच्छे से दो से तीन बार अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया से हमारा ये भटूरे का आटा तैयार हो चुका है। तो रोटी के लिए जो हम लोग आटा तैयार करते हैं ना, उससे थोड़ा सा यहाँ पे गीला हमें आटा यहाँ पे लगाना होता है भटूरे के लिए, तभी आपके जो भटूरे हैं ना बहुत ही बढ़िया बन करके तैयार होते हैं। अब यहाँ पे क्या करेंगे ना कि आटे को एकदम बढ़िया से इसे मैं इसका डो तैयार कर ले रही हूँ। तो ये हमारे भटूरे का आटा तैयार हो चुका है। अब यहाँ पे एक गीले कपड़े से मैं इसे ढक करके रख दे रही हूँ। तो ये हमारे किचन टावल है जिसे मैंने भिगा लिया है और इससे ढक करके इसे दो घंटे तक इसे रेस्ट के लिए रख दीजिएगा। तभी जो आपके भटूरे हैं ना, जब आप बनाएंगे तो एकदम गुब्बारे की जैसी फूली फूली तैयार होगी।
तो इधर मैं chhole की तैयारी कर लेती हूँ। तो chhole के लिए मैंने यहाँ पे तीन मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं, दो मैंने देसी वाले लाल टमाटर लिए हैं, साथ ही में लहसुन, अदरक और हरी मिर्च भी ली है। तो यहाँ पे टमाटर का यूज़ थोड़ा ज़्यादा ही कीजिएगा। मैंने बड़े बड़े साइज़ की दो टमाटर ली है और देसी वाले टमाटर लिए हैं जो अच्छे से खट्टा भी होता है। तो इससे जो छोले वगैरह बनते हैं ना तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे प्याज को बारीक बारीक चॉप कर ले रही हूँ। तो यदि आप नाइफ़ से नहीं चॉप करना चाहते हैं तो चॉपर में भी इसे अच्छे से चॉप करके ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पे बारीक बारीक इसे कट करके ले रही हूँ, इससे छोले बहुत ही बढ़िया बनते हैं। अब यहाँ पे जो हमारी टमाटर है, अदरक है, लहसुन है, हरी मिर्च है, तो यहाँ पे सबसे पहले मैं टमाटर को कट कर ले रही हूँ। तो कोई बारीक से कुछ नहीं चॉप करना है, बस इस तरीके से मैं यहाँ पे रफली चॉप कर रही हूँ। तो बहुत ही ईजी तरीका मैं आपको chhole बनाने की शेयर करूँगी और chhole जो है ना एकदम अमृतसरी स्टाइल बन करके तैयार होंगे, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। बस टमाटर का यूज़ थोड़ा सा आप ज़्यादा ही कीजिएगा। तो ये हमारे बहुत बड़े बड़े साइज़ के टमाटर थे तो मैंने यहाँ पे दो ही लिए हैं। अब यहाँ ग्राइंडिंग जार में हम अपने कटे हुए टमाटर को ऐड कर देंगे। साथ ही में मैंने यहाँ पे लहसुन की जो कलियाँ ली थी, अदरक और हरी मिर्च, सारी चीज़ों को डालकर अच्छे से इसका फाइन सा पेस्ट बना करके तैयार कर ले रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए सारी चीज़ें बहुत ही बढ़िया से पिस चुकी है। तो इसे मैं रखती हूँ साइड में। इधर हमारे छोलों में चार से पाँच विसल आ चुके हैं और प्रेशर भी इससे निकल चुकी है। तो चार से पाँच विसल में chhole जो है ना बहुत ही बढ़िया से उबल चुके हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारे chhole जो है ना एकदम अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। बस ऐसा ही टेक्सचर हमें छोलों के लिए चाहिए होता है।
तो यहाँ पे जो मैंने पोटली डाल रखी थी, इसे भी मैं यहाँ से निकाल लूँगी और छोलों को भी पानी से अलग कर लेंगे। और इस पानी को मैं फेंकना बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि इसी पानी का यूज़ मैं आगे ग्रेवी में करूँगी। इससे जो छोले का जो कलर है ना, बहुत ही बढ़िया आएगा। तो यहाँ पे छोले को मैं निकाल करके रख लेती हूँ और पानी का यूज़ मैं बाद में करूँगी। अब गैस पे मैं रख रही हूँ कढ़ाई और इसमें मैं ले रही हूँ अपनी कुकिंग ऑयल। तो मैं यहाँ पे तीन चम्मच के करीब मैंने यहाँ पे तेल लिया है। तो ये सरसों का तेल है, इसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच साबुत जीरा, सूखी लाल मिर्च, दो तेज़पत्ता और दो पिंच यहाँ पे हींग ऐड कीजिएगा। इसे छोले जो है तो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बन करके तैयार होंगे। सारी चीज़ें चटक जाने के बाद मैं यहाँ पे अपने कटे हुए प्याज को डालकर भूनूँगी। तो यह प्याज को ना मैं हाई फ्लेम पे ही भून रही हूँ, क्योंकि यदि प्याज अच्छे से नहीं भूनेंगे ना तो छोले जो है उतनी स्वादिष्ट नहीं बन पाएगी। तो अमृतसरी छोले बनाने के लिए प्याज को हाई फ्लेम पे अच्छा से गोल्डन कलर आने तक इसे भूनना होता है। तो प्याज हमारी भून चुकी है, देख रहे हैं ना आप? तो बस ऐसा ही टेक्सचर हमें प्याज का चाहिए होता है। अब यहाँ पे जो मैंने टमाटर, अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का जो पेस्ट तैयार किया था, इसे हम प्याज के साथ ही ऐड कर देंगे। अब यहाँ प्याज के साथ टमाटर और अदरक लहसुन के पेस्ट को अच्छे से भूनेंगे। एक से डेढ़ मिनट तक पहले इसे अच्छे से भून लेंगे। उसके बाद मैं यहाँ पे डाल रही हूँ टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो नमक हमें ध्यान से ही यूज़ करना है क्योंकि नमक हमने छोले को उबालते समय भी ऐड किया था। अब यहाँ हमारे प्याज, टमाटर जो है ना एकदम अच्छे से भून चुके हैं तो मैं यहाँ पे कुछ सूखे मसाले ऐड कर रही हूँ। इसमें हल्दी का पाउडर, धनिए का पाउडर, भुने जीरे का पाउडर और लाल मिर्च का पाउडर मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ। और सारे मसालों को प्याज, टमाटर के साथ अच्छे से मिक्स करके एक से दो मिनट तक भून लेंगे। तो फ्लेम को हमें यहाँ पे मीडियम ही रखना है ताकि हमारे मसाले जो जल ना जाए। अब ऊपर से मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ आधा चम्मच गर्म मसाले का पाउडर और इसे भी डालकर भून लेंगे। अब यहाँ पे हमारे मसाले भून चुके हैं तो मैं यहाँ पे अपने उबले हुए छोलों को डालकर अच्छे से भून रही हूँ। तो यहाँ पे छोलों को ना तीन से चार मिनट तक अच्छे से भूनना होता है ताकि मसाले के साथ छोले जो एकदम बढ़िया से कोट हो जाए। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारे जो छोले हैं ना बहुत ही बढ़िया से पे भून चुके हैं। तो यहाँ पे जिस पानी में मैंने इसे उबाला था, उस पानी को मैं यहाँ पे ग्रेवी के लिए यूज़ कर रही हूँ। इस पानी से जो ग्रेवी बनेगी ना, बहुत ही बढ़िया इसमें कलर आता है। एकदम से अमृतसरी स्टाइल, यानी कि पंजाबी स्टाइल हमारे ये छोले बन करके तैयार होंगे। अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ एक चम्मच छोले मसाले। तो यहाँ पे आप किसी भी ब्रांड का छोले मसाले का यूज़ कर सकते हैं, बट अच्छी क्वालिटी का डालेंगे तो बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है छोले में। अब ऊपर से मैं अदरक के जूलियन को कट करके इसमें ऐड कर रही हूँ। इससे छोले खाने में बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस लगते हैं, बहुत ही यमी ये छोले बनते हैं। अब इसे क्या करेंगे ना कि इसे ढक करके सात से आठ मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पे अच्छे से पकने देते हैं, ताकि सारी चीज़ें जो है ना एकदम अच्छे से यहाँ पे पक जाए और ये जो ग्रेवी भी है बहुत ही बढ़िया हमारी बन करके तैयार हो जाए। अब ऊपर से मैं डाल रही हूँ बारीक कटा हरा धनिया।
तो हरे धनिए की क्वांटिटी मैंने यहाँ पे थोड़ी सी ज़्यादा ही रखी है। इससे जो छोले का जो फ्लेवर है ना बहुत ही बढ़िया आता है। आप एक बार इस तरीके से बना करके ज़रूर से ट्राई कीजिएगा।
तो इधर हमारे छोले जो है ना बन करके तैयार हो चुके हैं। अब इस तरीके से एक कलछी की मदद से इसे थोड़ा सा इस तरीके से मैं दबा दबा करके इसमें थोड़ा सा छोले को मैं मैश कर दे रही हूँ। इससे ग्रेवी जो है ना एकदम गाढ़ी भी हो जाएगी और जो छोले का टेक्सचर है एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल, अमृतसरी स्टाइल हमारे छोले बन करके तैयार हो चुके हैं। अब यहाँ पे मैं भटूरे बना लेती हूँ। तो गैस पे मैंने कढ़ाई रखी है और इसमें मैं डाल रही हूँ रिफाइंड ऑयल। तो भटूरे बनाने के लिए थोड़ा सा तेल मैं ज़्यादा ही ले रही हूँ। इधर हमारे आटे भी देखिए एकदम बढ़िया से फूल चुके हैं। तो इसे मैं एक बार अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ और हाथों पे अच्छे से ऑयल को लगा लेंगे। और यहाँ पे मैं इसकी मीडियम साइज़ की लोई ले रही हूँ। तो जो नॉर्मल चपाती वगैरह के लिए लोई लेते हैं ना, उससे थोड़ी सी मैंने यहाँ पे बड़ी लोई ली है। और चकले पे इस तरीके से थोड़ा सा ऑयल अच्छे से लगा लेंगे। और यहाँ पे मैं भटूरे को ना बेलूँगी पहले नहीं, पहले इस तरीके से हाथों से ही हम इसे फैला लेंगे। तो बहुत ही आसानी से यहाँ पे हमारे भटूरे जो है इस तरीके से इसे फैल जाते हैं। अब क्या करेंगे ना कि बेलन पे अच्छे से तेल लगा लेंगे और इस तरीके से हम इसे हल्के हल्के हाथों से बेल लेंगे। तो इसे पहले जितना हम हाथों से फैला सकते हैं उतना मैंने इसे फैला लिया है और बेलन में अच्छे से तेल लगाकर यहाँ पे चकले को घुमा घुमा कर मैं इसे बेल ले रही हूँ। तो आप भटूरे को उठा करके मत बेलिएगा, वरना ये आपस से सिकुड़ जाती है। तो मैं यहाँ पे चकले को घुमा घुमा कर ही इस तरीके से बेल ली हूँ। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने इसकी नॉर्मल कंसिस्टेंसी रखी है, ना ही बहुत ज़्यादा मोटा और ना ही बहुत ज़्यादा पतला। अब यहाँ हमारा जो तेल है ना एकदम बढ़िया से एकदम धुआंधार अच्छे से गर्म होना चाहिए, यानी कि हमारे तेल से अच्छे से गर्म होने के बाद धुआँ उठना चाहिए, ऐसे ही हमें तेल को गर्म कर लेना है। तेल यहाँ पे एकदम अच्छे से गर्म होने पर ही जब आप भटूरे को डालेंगे ना तो ये एकदम गुब्बारे के जैसी फूल जाएगी। और डालने के बाद इस तरीके से स्पैचुला से थोड़ा थोड़ा ऑयल इस पर स्प्रेड करते जाएंगे और ये धीरे धीरे ना एकदम गुब्बारे के जैसे फूल करके तैयार हो जाएगी। तो बस इस तरीके से हमें यहाँ पे भटूरे को बना करके तैयार कर लेना होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं तीन चार भटूरे आपको बना करके दिखा रही हूँ और सभी एकदम बहुत ही बढ़िया से एकदम फूले फूले हमारे भटूरे बन करके तैयार हुए हैं। तो बस यहाँ पे आपको ध्यान देने वाली बात है कि ऑयल को एकदम बढ़िया से गर्म होने तक हमें इसे गर्म कर लेना है, यानी कि हमारे तेल से ना एकदम अच्छे से धुआं उठना चाहिए, एकदम धुआंधार हमारा तेल गर्म होना चाहिए, तभी हमारे जो भटूरे हैं ना एकदम गुब्बारे के जैसे फूली फूली बन करके तैयार होगी। तो यहाँ पे मैंने जो भी टिप्स और ट्रिक बताए हैं उसका यूज़ करते हुए आप इस तरीके से छोले भटूरे को आप एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा सुपर टेस्टी बन करके तैयार होती है। इधर आप हमारे छोले की कंसिस्टेंसी भी देख सकते हैं, एकदम पंजाबी स्टाइल हमारे ये छोले बन करके तैयार हुए हैं।
तो आज इतना टेस्टी नाश्ता देखकर सभी लोगों से कंट्रोल नहीं हुआ, तो सभी लोगों ने नाश्ता कर लिया है। तो आज मैं खुद के लिए थाली लगा रही हूँ। तो ये देखिए हमारी chhole इधर तैयार है। तो चलिए अब मैं अपने लिए भी थाली लगा लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने भटूरे ले लिए हैं और साथ ही में मैं यहाँ पे ले रही हूँ chhole, और chhole के साथ मैं यहाँ पे खाने के लिए ले रही हूँ थोड़ी सी सलाद। तो मैं यहाँ पे नॉर्मल से खीरा और प्याज ही ले रही हूँ, बहुत ज़्यादा मुझे सलाद पसंद नहीं है। और साथ ही में मैं यहाँ पे ले रही हूँ मिक्स अचार। और यहाँ पे आप हमारे भटूरे की कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, एकदम अंदर से जालीदार और बाहर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट हमारे भटूरे बन करके तैयार हुए हैं। और ये देखिए एकदम सुपर सॉफ्ट हमारे ये भटूरे बने हैं। ऐसी कंसिस्टेंसी तो मार्केट में भी आपको नहीं मिलेगी। तो इस तरीके से आप भी एक बार बना करके ज़रूर से ट्राई कीजिएगा।
तो फ्रेंड्स, आज की हमारी ये रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा। और यदि अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई रेसिपीज़ के साथ। Thank you for watching.